YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तो वहीं आज रमजान का पहला रोजा होगा। इस बात का ऐलान देश के प्रमुख मुस्लिम संगठन जमीयत उलेमा ए हिंद और अन्य उलेमाओं ने किया। यानी कि 17 मई को ही पाक माह का पहला रोजा पड़ेगा। लखनऊ सहित कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु सहित कई राज्यों में चांद के दीदार हो गए हैं, जिसके कारण गुरुवार के दिन ही पहला रोजा होगा और चांद की दृश्यता केवल उनतीस सेकंड रही। वैसे माना जा रहा था कि शाम को सात बजकर दो मिनट से लेकर सात बजकर चार मिनट के बाद चांद दिखाई देगा। रात नौ बजे के आसपास चांद का ऐलान हुआ। रमजान के महीने का चांद दिखने के बाद मस्जिदों में रमजान की विशेष नमाज तरावी भी शुरू हो गई है। आपको बता दें कि इस बार राहुल, माफ कीजिएगा, आपको बता दें इस बार बहुत बड़ा रोजा पड़ेगा और वो है 14 जून को, जो कि 14 से 15 घंटे से पहले ही खत्म नहीं होगा। वहीं 11 जून को शब ए कद्र मनाई जाएगी। साथ ही आपको बता दें कि रमजान पूरे 30 दिन का होता है, जिसे इस्लामी कैलेंडर में हिजरी कहा जाता है और ये महीना मुसलमानों के लिए बहुत खास होता है। इसमें पांच स्तंभों में से एक स्तंभ इसे माना जाता है। तो चांद के दीदार के बाद ऐलान कर दिया गया है रमजान का आज पहला दिन है और रमजान का पहला रोजा आज होने वाला है। कल रात को चांद देखने के बाद से ही नमाज अदा करना शुरू कर दिया। जो भी मुस्लिम संगठन है उनकी ओर से ऐलान कर दिया गया है रमजान का पहला रोजा आज रहेगा। और साथ ही आपको बता दें चांद के दीदार के बाद ऐलान कर दिया गया है, मुस्लिम संगठन जो भी है उनकी ओर से ऐलान कर दिया गया है। उसके बाद मुस्लिमों ने मस्जिद में नमाज अदा करना भी शुरू कर दिया चांद के दीदार के बाद। हालांकि उनतीस सेकंड तक इस चांद को देखा गया और रमजान का पहला रोजा आज होने जा रहा है और ये पूरा महीना ही काफी खास रहता है मुस्लिम समुदाय के लिए। तो रमजान का पहला रोजा आज होगा। साथ ही आपको बता दें चांद के दीदार के बाद मुस्लिम संगठनों की ओर से ये ऐलान कर दिया गया है और ऐलान करने के साथ ही आपको बता दें कि मुस्लिम समुदाय जो होता है उनके लिए काफी खास ये रहता है और कल रात को चांद के दीदार होने के बाद ही नमाज अदा शुरू, करना शुरू कर दिया मुस्लिम संगठनों की ओर से। मुस्लिमों ने मस्जिद में नमाज अदा की और रमजान का पहला रोजा आज है।